नमस्कार साथियों, सीजी जाव एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है, नए साथी हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइगे, देखे, प्रदेश में सिक्षक की कमी को लेकर पालक धरने पर बैट गए हैं, जी हाँ, एक ऐसा सरकारी स्कूल जहाँ पर सिक्षकों की कमी क लेकर भारी आक्रोस देखा जा रहा है, और पालक धरने पर बैट गए हैं, विस्तार सी प्रनबात करूँगा, साथी नए हैं, हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, देखे साथियों, सरकारी स्कूल में सिक्षकों की कमी को लेकर ग्रामेरों में भारी आक देखा जा रहा है, यही वज़ा है, कि जो पालक है, वह धरने पर बैट गए हैं, बच्चों के भवी से को लेकर, आप जो है, इनकी क्यामा, यह जो मामला है, वह 36 गर के बेमेतरा जिला का है, बेमेतरा जिला के ग्राम पंचयाद चर्गवा के सरकारी हाई स्कूल में, शिक ग्रामिर सिक्षकों की कमी को लेकर, इसकूल के बाहर धरना दे रहे हैं, उनका विभागी अधिकारियों पर आरोप है, कि कई बार मामले की सिकायात करने के बाद भी समस्या का हल नहीं किया गया है, जिससे कि वहाँ पढ़ने वाले विद्यार्थियों के भविश्य पर अं गरकारी इसकूल में अध्यान दो करते हैं, लेकिन सिक्षक के अभाव में वहाँ पर पढ़ाई चोपट हो गई है, यहां आपको इसकूल में उनके वर्तमान इसकूल का भी हाल दिख रहा है, चरगवा गाओं है, सासकी प्राथ्मिक साला चरगवा इसकूल का हाल आपको द खाई दे रहा है, गराम पंचायात के सरकारी इसकूल में 6 गाओं में 200 से अधिक बच्चे अध्यारत है, जो की कक्षा छटवी से कक्षा दस्वी तक पढ़ती हैं, लेकिन इसकूल में केवल 4 शिक्षक उपलब्द हैं, शिक्षकों की कमी की करण सभी कक्षाओं में पढ़ और भावीत हो रही है, और इसकी क्या हास, बच्चो के सिख्षा का जो उनके अधियान पर असर दिख रहा है, शिक्षकों की कमी के करण सभी कमी करें पर सिधा असर हो रहा है, गरामिर और पालक लगातार समस्या का समधान निकालने के लिए प्रयास रत हैं, और अधिकायो से सिग्र कारिवाई की भी मांग कर रहे हैं यदि इस समस्या का सिग्र समधान नहीं हुआ तो बच्चों की सिख्षा पर इसका गंभीर असर पर सकता है इस तरह से जो है वहां की जो चरगवां ग्राम है वहां के ग्रामिर बहुत ज़्यादा आक्रोसी प्रदेश में ऐसा एक सिख्षा में किसी प्रकार से जो है भरती की चू तक वो नहीं रेंग रही है प्रदेश में प्रत्यक विद्यालाय शिक्षा की कमी से शिक्षक मांग रहा है बच्चे शिक्षक मांग रहे हैं लेकिन सासन को सिर्फ राजनिती ही समझाती है बच्चों के भविश्य को लेकर सासन कोई सुध नहीं ले रही है वहीं दूसरी और आने वाले पिछले 10 सालों का रिकार्ड देखें तो सिक्षा के छेत्र में खर्च भी अब सरकार जो है कम कर दिया है पहले जो सरकार सिक्षा में बजट में ज़्यादा खर्च करती थी लेकिन अब जो है सिक्षा के छेत्र में खर्च को भी कम कर दिया है जिससे की सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को संसाधन की भी कमी होने लगी है फिर आने इस वीडियो में इतना ही सासन से यही गुजारिस है कि प्रदेश में जल्द से जल्द सिक्षकों की भरती करे ताकि आम लोगों को और उनके बच्चों को सिक्षा में किसी तरह की रुकावट नहों और वो बिना रुकावट के अध्यान कर सकें जही